है लो दूस्तों इस वक्त आप आराम से बैठ कर इस वीडियो को देख रहे हैं अगर मैं आपसे कहूं कि आप जिस जगह पर बैठे हो वो जमीन करोडों साल पहले आड़ जार पांसो डिक्रिता मान से उबल रही है या जिस जगह आप बैठे हो वो जगह लाखों साल तक पिर्थवी कैसे बनी बरमान और दुनिया हमेशा से ही इंसानों के लिए रहस का विसे बना रहा है आज इतनी वज्ञानिक परगती के बावजूद हमारी धर्ती पर कई ऐसे रहस मौजूद है जिनका पता लगाना वज्ञानिकों के लिए लगभग ना मुम्किन है आम लो पिर्थवी का निर्मार्देरता या इसवर ने किया है वहीं दुनिया की रचना को लेकर हिंदू, विसाई और इस्लाम धर्मे की मौन थाओं भी अलग अलग के बारे में वैज्यानिक माननिता है कि लगबग पांच अरब वर्ष पूर्व अंत्रिच में कई गैसों के एक साथ मिलने से भेंकर विस्पोट हुआ था जिसे आग का एक विशाल गोला बना जिसे आज हम सूर कहते हैं धमा का इतना जोरदार था कि चारों तरफ धूल के कड़ उपहल गए और गृत्वा करसरवल के कार ये कड़ पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़ों में बदल गए कई सालों के अंतराल के बाद ये कड़ आपस सेल्सियस था ऐसे समय में धर्ती पर सिर्फ उबलता हुआ लावा चट्टाने और कई जरीली गैसे हुआ कर्थी आइसे में पिर्थवी पर जीवन का अस्तित्व होना संभव था पिर्थवी की उत्पत्ति के अनसार थिया नामक ग्रह 50 किलोमीटर पर 30 सेकंड की गती से पि पिर्थवी से निकला कचरा एक गेट के रूम में बन गया जिसे हम चंद्रमा कहते हैं इस परकार चंद्रमा की उत्पत्ति के बाद अंत्रिच में बची से इस चट्टाने पिर्थवी पर गिरने लगी इन चट्टानों में अजीब परकार के क्रिस्टल होते थे जिनें पानी कठा कर लिया इतने पानी के लगातार जमा होने से धर्ती की सताय ठंडी होने लगी और चट्टाने सकत हुए लेकिन लावा भी भी उसी रूम में पिर्थिवी के आंत्रिक भाग में मौझूद था और सताय का तामान 27 डिगरी सेल्सेल तक पहुंच गया था पे पर मरजूद जल लाखो वर्स पहले पहले काहा है उश समय सब्सक्राण की शुर्आत कैसे उी से दर्टी पर वड़ां 48 आरफ साल साल सही की उत्पती हुई थी धर्ती पर लगाता जो अलमुकी फट भी रहे थे और साथ ही उलकापिंडों की बारेश भी उलकापिंडों की माधियम से पानी और नमग के साथ साथ अंध्पदार भी पित्वी भरा रहे थे हैं में कारबन और अमीनो इसिद आधि पदार थे जो हर जीव जन्तू और पौदों में मौझूद होते हैं इतनी उचाई से उलकापिन गिरने के कारण वे गहरे पानी में चले जाते थे जहां सूर की किरणों का उन तक पूझना संभो था बाद में ये उलकापिन ठंडे होकर पानी में जमने लगे इसके बाद या एक तरह से चिमनियों का आकार लेने लगे और जो अलामुठी की दरारों में पानी कुछने से चिमनियों से धुआ निकलने लगा जिसने बाद में एक तरह से chemical soup का रूप ले लिया इसे पिर्धिवी पर सूच में जीवन पर आरंब हुआ और पिर्धिवी पर एकल कोशिका जीवारू की उतपती हुई पेतिवी की उत्पत्ती के समय जब समुद्र के निचली सतह पर पाउदे और पत्तियां उग रही थी और उन पर जीवित जीवारू उत्पन्न हो रहे थे वग्यानिक बासा में इस्ट्रोमेटोलाइड कहते हैं यह अपना भोजन सूर की केड़ों से बनाते हैं और इस परकिरिया को वग्यानिक रूम में परकास संसलेसर कहते हैं परकास संसलेसर की परकिरिया में सूर का परकास कारवन दायकसाइड और पानी को गलुकोज में लंबी अंतराल के बाद समुद्र की सतय पर आक्सीजन गैस आने लगी जिससे सीवन संभव हुआ वैक्यानिकों की अनुसार दो और अब वर्सों तक पिर्थवी पर आक्सीजन का स्तर बढ़ता रहा और साथ ही पिर्थवी के घुमने की समय सीमा भी कम होती गे आज से डेर अ साल पहले पिर्थवी के पहले सूपर कांटिनेंट रोडी निया का निर्मार हुआ इससे अब पिर्थवी का ताम मान घट कर 30 डिग्री सेल्सियस हो गया था और दिन 18 घंटे लंबे होते थे उस समय पिर्थवी की स्थिती वर्दमान मंगल जैसी लगभग सारे 700 करोड़ व इतने सालों के बाद भी जोğiला मुखी के भटने और जहुली गैसों के निकलने का सिल्सिला अब भी जारी था जहुली गैसों में करबन दायाक्साईट सुर से निकलने वाली करोड़ों को असोसित करने लगए और इससे पिर्थवी का ताम मान बढ़ने लगा बर्टे ताम्मान के कारर समुद्र में गर्मी पैदा होने लगी और समुद्र का पानी भाप बनकर बादलों का रूप लेने लगा साथ ही कारबन डायकसाइड गैस के कारर अमली वर्षा होने लगी और इसके अलावा कोई अन्द स्रोथ नहीं था जो जरीली गैस कारबन डाया अक्साइड को असोसित करना शुरू कर दिया जिससे बर्फी पिगनने लगी इसके बाद फिर्थवी पर दिन 22 गंटे के हो गए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर दें और चलोल को सब्सक्राइब कर लो और मिलते हैं फिर किसी वीडियो में तब तक के लिए बाई